पेरुनारी राना सिंगहम लेकिन समय बदला और आज लोग इनके इज़त नहीं करते पता नहीं क्यों ये अपने लिए तीसरी बार लड़की देखने आये हैं नमस्ते जीजाजी बात सुनिए बहन ने उल्टी किये शायद गर्भ से है आरे उसे पित हो गया होगा पित नहीं हुआ जीजाजी डॉक्टर ने कहा है प्रेगनेंट है माफ कीजिएगा दरसल पंडित ने मुझसे कहा था कि मेरी बीवी गर्भ होती नहीं होगी वनावन मादेवी उनकी पहली बीवी है इससे इनकी चार बेटिया है बड़े दुख की बात है कि एक भी बेटा नहीं पंडि जी के हिसाब से मेरा पुत्र योग नहीं है वरना मैं आपकी इच्छा पूरी कर देती मुझे भी ऐसा ही लग रहा है ये बताओ मैं अगर दूसरी शादी करनू तो मतलब आपने लड़की देख ली है क्या नहीं बस मैं अभी सोची रहा हूँ उसने अपनी चोटी बहन पंजावन मादेवी की शादी अपने पती से करवा दी थी वो भी बड़े धून धाम के साथ लेकिन भगवान का इरादा कुछ और ही था और पेरु नहीं ने तीसरी शादी कर ली चोटी बेटी मंगम मा अपने क्लास मेट के प्यार में पढ़ गई और प्रेगनेंट हो गई जब मा के डेलिवरी होने वाली थी तब बेटी साथवे महीने में पहुँच गए मा पूरे गांवाले हम पर हस रहे हैं कि बखरे के साथ उसकी बेटी भी प्रेगनेंट है पंजावन मा देवी के प्रसय का समय भी आ गया है मुझे लगता है हमारे जमिंदार फिर से बाप बने है तीन बीवियों से लड़कियां हो चुकी है मतलब इस बार लड़का ही होगा फिर से लड़की हुई है न मुझे तो तरस आता है न ओरतों पर सुनिए मेरी बास सुनिए अगर यह गांवाल हमें आपकी वसीयत नहीं देंगे तो चलेगा हमारी बेटी भी बच्चे को जनन दे सकती है ना जी मेरे बास सुनिए जी आपको स्रफ लड़का चाहिए ना आ आपको बेटिया पसंद नहीं है पिताजी एक है मेरे पास आओ यहाँ बैठो अगर में तुम्हें पसंद नहीं करता तो तुम्हारा नाम रानी क्यों रखता अब देखो ना ये महालक्षमी रानी, ये वैवोलक्षमी रानी, ये संयुकता रानी, जहां सी रानी और ये नई मेमान जो है, ये है पदमावती रानी अपने नाम के जैसे तुम सब रानी हो, और जहां भी तुम सब की शादियां होंगी, वहां रानी बन कर ही रहोगी लेकिन जरा सुचो मेरे मरने के बाद तो कोई ऐसा राजा चाहिए ना जो तुम सबका ख्याल रखे कहानी में ट्विस्ट ये था कि उनकी बेटी मगमा ने एक बेटी को जनम दिया पेता जी खुश रो बेटी खुश रो पेता जी आपको हमेशा से बेटा चाहिए था ना आप इसे रखेजिए आपने बेटे की हैसियत से इसकी परवरिश कीजिएगा मैंने घरवाले से बात कर ली है पेता जी तु भी अपने पिता की तरह बड़े दिलवाली है तुम्हारे मुसे ये बात सुनकर बहुत खुशी हुई इसके आने की खुशी में क्यों आप 500 लोगों को खाना खिला जाए अब इसका नाम क्या रखा जाए शिव शंकर कुमार बेटी तुम्हारी बातों से मुझे बहुत खुशी हुई इसे पपड़ो वैसे मैं अपने नाती को अपना बेटा कैसे बना सकता हूँ असली खुशी तो तम मिलती जब मेरा बेटा अपने खुन का हो क्या हुआ कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम अपनी जिम्मेदारियों से भाग रही हो अब जरूरी बात ये थी कि सिवा गामिनी सेलवम पूरी तरह से तुम्हारा है मगा मा उसकी मा है ये सभी लोग केले के फत्ते के लिए आये क्या अरे अरे क्या हुआ मालिक हम सभी लोग मंदिरों में तीन दिन से लगातार प्राथा कर रहें कि आपको बेटा ही हो और आज बहुत ही अच्छा दिन है आज वो दिन है जब मुर्गन असुरों का सर्वनाश किया था आखिर में उनका पाँच्वा बच्चा उनकी पहली बेवी से पैदा हुआ और उनकी छोटी बहन ने अपना दूसरा बच्चा पैदा किया ये है हमारे खांदान का वारिस मुझे जितनी खुशी है उतना ही डरा हुआ हूँ मैं ऐसा क्यों? अकेला बेटा और उसकी पाँच बहने सोच रहा हूँ उसके उपर कितनी जिम्यदारियां होंगी जब मेरे बेटे की सभी पाँच बहने शादी करने के बाद अपना अपना घर बसा लेंगी तो उनके बेटे, भाई, बेहन, रिष्टेदार सबके इकठा होने पर मेरा बेटा सबको कैसे सम्हाल पाएगा? इनका खादान जो दिलेरी और इससक के लिए जाना जाता है आज वो लोग किसमे भागने रहे हैं जो एक पैल का रेस है मालिक कोडियार्जू, जिन्दाबार मैं इससे सुच के लिए पर पोस्ट करूँगी एक, क्या कर रहे है रे? तु इसका फोटो क्यो ले रहा है? तुझे ये रेस जीत कर, गाउं का नाम उचा करना है गुना सिंगम नहीं जीतना चाहिए है ऐसा नहीं होगा भाई क्या? मेरा भाई वहाँ पे नहीं आया है ऐसा है तो फिर मेरा आना तो बनता ही है न और ये है सबसे छोटी बहन की बेटी का पती मतलब पिता जी महालक्ष्मी अरे बस चालू करने को बोलो ना हम लोगों को देरी हो रही है वैभव लक्ष्मी अभी तगाए नहीं एक टिपर को मिनी बस में नजर नहीं आना चाहिए न अरे तू चली जा और ये दूसरी बहन का पती है दो भाईयों ने दो बहनों के साथ शादी की लेकिन दोनों भाईयों की एक दूसरे से बिलकुल नहीं बनती समयुकता कितने भी लोगों फ्रतियोंगिता में जीतेगा तो मेरा भाई ही मानिक राओ गाउं की बजाए तू भाई को सपोर्ट कर रही है कितनी स्वार्थी है और ये है तीसरी बहन की बेटी जहासी रानी हमारी तरफ से मेरे भाईया हिस्सा लेते हैं उनके पती हिंद्रजीत अरे अब बस भी गर अपने भाई की दारीफ नमस्ते और ये है पाचवी बहन मेरे दादा की दूसरी बीवी की बेटी इनकी सिर्फ एक ही बेटी है क्या बात है यो बाई तुम लोगों ने देखा क्या तुम लोगों ने इस खुशी को कभी महसूस किया है क्या है इन बेलों को इनसान से ज़्यादा इज़्जत दी जाती है और स्वागत किया जाता है हलो फ्रेंज रेस शुरू होने के लिए सारे बेल इंतजार कर रहे हैं मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे आंकल गुडा सिंगम ही जीतेंगे आज की रेस में मेरी मामा ही जीतेंगे मामा का नाम क्या है उनका नाम है गुडा सिंगम शीवा गोत्रम हस्तन नक्षत्रम कन्या राशी सब बैलों की जोड़ी रेज के लिए तयार है सब लोग रेड़ी है थ्री टू वर्ट तबया खोड़ और से अरे मामा जी कहा है मामा करेंस्टोल है आप देल रहे हैं कि इस प्रद्योगता में बहुत जबर दस्टकर हो रही है सभी प्रद्योगी अपना पूरा जोड लगा रहे हैं देखते किसकी विजय!! और कोंकी अपार से बाइ ले जाता है आमा मा!! दिल चांचर लेंग मार्न देखने लेए आर प्रद्योग्तों का उसओzuप रनन जेदी रहे और यह देखिये गुणा की पर शेंड़ा है चब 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 जब दे राई समी के समी बत्तियों की अपना पूरा रहा रहा है कभी कोई आगिया हो रहा है कभी कोई कि शाव रहा है लेकि कोई कि पस नहीं आ रहा है हुआ कि शायव रहा है है क्या उठाग वैं वेरे मामा और कोडिया रसोल ने एक साथ पढ़ाई किये थी चौथी क्लास से वो दोनों एक दूसरे से जगड़ते ही रहते थे घरीब बच्चों के भविश्य को रोशन करने वाले मिस्टर सूरिया वो आज के इस काहिकर में यहां पर थोड़ी ही देर में पढ़ा रहे हैं वो आज चुके हैं जोरदार तालियों से उनका स्वाकत कीजिए बहुत बढ़िया तुम्हारे जैसे लोगों की वज़े से अभी तक हमारी परंप्रा जिंदा है लाइए भाया एक माला काफी नहीं है और दो माला चाहिए मतलब मैंने तो बस गाड़ी हां की असल में भागने वाले तो यह है अचा ऐसा है क्या यह लो तालिया अब बताओ अब तो खुश हो ना तुम्हारा नाम क्या है गुणा सिंगा महिया नाम बहुत अच्छा है यह लो तुम्हारे जीत काई नाम यह लीजे दनेबाद बैटी नाना जी यह लीजे अब आइसा बहुत अच्छा लग रहा है यह क्या चीज है पुदीने वाला चाहस है सेहत के लिए अच्छा होता है अच्छी बात है अच्छी बात है जिस काम से आया हूं वो बता के निकलता है आने वाले चुनाओं के लिए अगर आप कहें तो मैं भी खड़ा हो जाता हूं मुझसे पूछ रहे हो अगर मैं किसी से कहूंगा तो कोई भी वोट नहीं देगा पूरे गाओ का वोट मुझे नहीं चाहिए सिर्फ आपका वोट मुझे चाहिए बहुत है क्योंकि आप इस ये पूरा गाओं ही आपका है पूरे 5000 से जादा वोट है इस गाओं में ऐसा है क्या इतने सालों से मुझे पता ही नहीं है भाई साहब कार्तिके की तरह ब्रमान का ब्रमन करने से अच्छा कि गनेश जी की तरह सिर्फ आपकी परिक्रमा कर लूँ मेरे लिए बहुत हो जाए अब बात तो सही कह रहे हैं गनेश जी लेकिन अभी मेरी बात सुनता ही कौन है अभी तो सब गुना सिंगम की बात सुनते हैं बेटी की बात कर रहे हैं क्या उनको बुलाइए ना वो आज खेतों की जुटाई के लिए गया है आप एक काम कीजिए आने वाले 9 तारिक को मेर लोगों से मुलाकात हो जाए अच्छी बात है अच्छी बात है मैं आ जाओंगा चलता हूं अच्छा हमारे घर जो भी आता है मुसे यह देते हैं अच्छारी वाज है अच्छारी वाज है गुणा मौसी आई है एक मिनट बट एक मिनट कांचदाई की रसे में जरूर आईएगा पापा कैसी है मांजी अरे सुनो पिटा सबको निमंतर दे दिया है न कभी कभी ऐसा होता है कि जब हमारे घर में फंक्षन होता है तो कोई नाराजगी के वज़े से नहीं आता है मैं चा मेरी बेटी की कांचदाई की रस्म है जरूर आईएगा ठीक है बेटी जीजा जी सबके नाम के साथ उसकी उपाधी भी लिखी हुई है तो फिर मेरा सिर्फ नाम लिखा उपाधी क्यों नहीं लिखी सब लोग जादा पढ़े लिखें इसलिए साथ में उपाधी लिखी लेकिन आपने तो सिर्फ दस्वी तक पढ़ाई की है ना डॉक्टर के साथ DR लिखा हुआ है इंजिनियर के साथ ई-यार लिखा हुआ है प्रिंटिंग चलाने वाले वड़ी वाडीय जीजा जी के नाम के बगल में गर्भ से प्रैस लिखा हुआ है मैं खेतिवाडी का काम करता हूँ तो मेरे नाम के साथ किसान लिखना चाहिए अगर किसान लिखवाता तो लोग हसते ना जो हसेगा उसका चपल से मारूंगा गुणा सिंगाम किसान लिखवाई ये गर्व से पढ़ने में भी अच्छा लगता है मैं भी हर मैंने करीब डेड़ लाग रुपे कमाता हूं हर काम में रिटार्मेंट है लेकिन हमारे काम में कोई रिटार्मेंट नहीं होती है कैसे दिन आ गए हैं अपना राश्ट्रिय व्यवसाय सबको याद दिलना पड़ता है सुपब भै अभी आप जवाब दीजे महाशे अरे बेटा जी ससुर जी ये जो बोल रहा है वो बिलकुल सही है मेरे ख्याल से व्यवसाय के बारे में किसान लिखना ही सही रहेगा ऐसा की पता जी सिर्फ इसी की पत्रिका में किसान लिख कर देना होग मैं कुछ नहीं जानती नएी पत्रिका चपपाई ये नया चपो बेवज़ा खर्चा मत करवाई जी जाजी रहने दो बागी सब कुछ मैं सम्हाल लूँगा ठीक है आधी उमा पूरा गाउं चौप गया उन्हें देखकर सब की नजर स्वागत दादी यह देखो पसुबाई विकाठम बत्रीका में गुणा सिंगम के पारे में लिखा है स्मार्ट लग रहा है ना तुम्हारे पिटाजी आ रहे हैं नमस्ते नमस्ते सारे रिष्टेदार आगे हैं उन्होंने पहले बता दिया था कि वो नहीं आ पाएंगे इसले उनका बैनर लगवाए है छोटे जाट वाग है वो अंदर है क्या है एक यह है जि किरो वाट का इसमार्वी ने देती है क्या किसमत है मेरी मेरी कुंड़िली मामा हलो हैंसलिम कैसे हैं और बहुत अगर आप कहां तो अगर आप कहां तो अपशीन आ रहे है पोच लो पापा भी कहरे थे कि जल्दी जाना है न तो अस तरफ बीसी दिर इसको शरून नज़र च लगता है सब लोग मिलकर इन दोनों की शादी करवा देंगे तो हम लोग इसलिए हैं देखती हूं शादी कैसे होती है पून अमीर गुणा की बीवी बनेगी इसे कोई नहीं बदर सकता है सबसे पहले उसका ही अधिकार बनता है वो बाहर की थोड़ी ना है शुरू हो गया कैसे एक दूसरे के खिचाई करती है यह राडा सिंगहम जैसा नाना और गुर्णा सिंगहम जैसा मामा बहुत खुश नसीब बच्चों को लिए एक मैने में बाल वापस आ जाएंगे रो मत अरे आईए आईए वो मेरी पहली बेटी है दूसरी बेटी तो वह है हां बैट ज और यह अब गले में तेरा भाई दान्वीर तरण नहीं कहा जो अशे लुटा रहा है जल चल बड़े रिवाद दिखा रहे हैं यह अपना रिवाद सही से निभा रहा है और उनको देखी मूं मूर कर जा रहे हैं बेटी को परनानी से आश्रवात दिलवा दीजिए, नब्बे साल के आसपास उमर होगी अरे सुनो, सरा यहाओ, चासी के बच्चों को कितने तोला सोना दिया कुल मिलाकर अठ्रा तोला होगा और क्या जब मेरी बच्ची की कान छेदने की रसम होई थी, तब तुम्हारे पापा ने छे तोले दिये थे अठ्रा तोला सोना पैनाने के लिए तेरी बेटी शहर में पैदा हुई है क्या, क्यों हो साले साब अगर रीती रिवास निभानाई है तो फिर एग जैसे निभाना चाहिए न, ऐसे भेद भाव क्यों करना है हरे रे, आप लोग फिर से शुरू होगे, जो नहीं करता है उसे तो छोड़ देते हैं आप लोग और जो करता है उसे टोकने की आदत पड़ गई हम लोग की हैं क्या हो छोटी ममी, अपनी बेटी के गले में देखो और ममी, तुम अपने बेटे के गले में देखो मैं क्या कह रही थी कि अब क्या जसुर जी सोने कीज़े नहीं, पहना दीजिए किसके घर में जगड़े नहीं होते, लेकिन फंक्शन में तो सबको आना चाहिए न, यह क्या है, जब आप आते हैं तो वो नहीं आते हैं और वो आते हैं तो आप नहीं आते, रिष्टा तूट जाये तो फिर जुड़ नहीं पाता है देखे, आप चिंता मत कीजिए, दोनों भाईयों को मिलाने की जिम्मेदारी मेरी होगी ए, जरह यहाँ क्या हूँ अमा? नानी, अभी पता चला कि मामा ने हम सब को चैन क्यों पहनाया है? अभी यह सारा खर्च जरूरी है क्या? यह खर्च नहीं है मा, यह तो बचत है, सिर्फ दौलत कमा कर रखना बचत नहीं होती है, रिष्टों को संभालना भी तो बचत होती है, अगर हम नहीं देते तो हमें नीद भी तो नहीं आती, ऐसे ही रहना, बदल मत जाना, जी पिता जी दूसरे के कहने पर शादी कभी मत करदा? भई आज का खाना तो बहुत ही स्वादिश्ट था अब बेटे की कमाई से घर पर बैठ कर खाने का आनन धी कुछ और है सुन बेटे खेती बारी तो तुने समाल ली बहुत अच्छा कर रहा है तू अब सोच रहा हूं कि घर की जिम्मेदारी भी तुझे सौंद दू अरे चुप रही है पापा अरे पचास साल से तो मैं समाल रहा हूं ना मुझे लगता है कि तू मुझे से बेटर समाल सकता है कितना अच्छा हो कि हमारे पूरे परिवार का एक गुरूफ फोटो घर की दिवाल पर लगे और ये मेरी दिली ख्वाहिश है और तब मेरे मरने के बाद लोग कहेंगे कि रण सिंगम शेर की तर है क्या नाला जी आप ये क्या कह रहे हैं आप मैं इससे भी कठिन जिम्मेदारी तुझे दे रहा हूँ देख तेरी दोनों मा की आखों से और तेरी पांचों बहनों की आखों से कभी भी आँसु नहीं आना चाहिए कई मेरी आखों में आशु ना आ जाया रुको रुको अरे रुक जाओ देखा नहीं रोकी गाड़ी बुड़ी देखकर भी नहीं रोकते हैं बेशारम कहीं किया हुआ दादे एक घंटे से इस बोरी को लेकर खड़ी हूँ इसे बाजार ल क्रूँ नहीं का पर फ Civil हैं नहीं है। करेंञे रया आटमारे법 यहल― कि करूँ लगाते हैं नहीं मीझ chats औरीज्य़ी आट consume स्वाप marriage औराघरमारनों में यहाँ कि छाफ ज्राव प्पार, क्मल, कि *** जोड़ी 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 दोस्ट अरे मैं आधुलाए तो फूम पर बूम रहे हैं काला पड़ जाएगा अबाई सही का आपने शाधी में रिष्टे दारों को क्या देने वाले हो बिस्किट दुगा भाई रोटा बर के कफी काफी दे देना बिस्किट खाते हुए जाएं है आएंट किसे हो किसा में अपक्राइब है एक बार बोला तो समझ में याता है क्या है है कि अगर गाड़ी ने याट है तो पुलाओंगा और मैं सिंगं और फ्राइट चलाने की तरह तेज़ भगा रहे थे तेरे काम को डिस्टब तो घुसा आ रहे जा रहे थे अगर तीन बोरिया चड़ाओंगा तो आठ लोग कम चड़ेंगे फिर मेरे कलेक्शन का क्या होगा ओनर मुझे चिलाता है तुम्हारे ओनर को आज नहीं खाना है क्या कौन सा गाओं है शहर है तब तो मुश्कील है उस बोरी के अंदर जो बैंगाने ना उसको पर छोड़ कर नहीं जाते आज के बाद इस बस में सिट नहीं होनी चाहिए हाँ तो चलो जाने दो हो चलोचलोचलोचलोचलोगया अच्छा सुन हां मामा ड्राइवर की सीट भी उखाणनी है क्या बहुत देर से बैठ कर आ रहा है वो नहीं नहीं दादी को वो बीच रास्ते में उतार सकता है इसलिए वो जहां तक जाएगी महाता है सही है मामा दादी के उतरने तक या फिर पार्टी के उतरने तक मामा कवन है पार्टी है लगे रहो लगे रहो मामा उदर अपनी एसी गाड़ी खड़ी है आजाओ आजाओ चलो भाया पांच रुपए दिये हैं मैंने एक रुपए वापस कीजिए छुटे नहीं है बेटा अगर होते भी न तो भी नहीं देता टेकेट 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 किदर जाना है किदर जाना है पता नहीं है यह किदर जा रही है किदर जा रही है टेकेट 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 माईया पैसे वापस देना भूलिएगा मत्युट्टे नहीं है मेरे पास आएंगे तो दे दूँगा भाग नी रहा हूँ टेकेट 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 एक नमबर की कंजूस मक्खी चूस लग रही है ये तो जो भी इससे शादी करेगा न दिवार पर अपना सर तोड़ लेगा लड़की के बारे में गलत नहीं बोलना चाहिए और हां लगता है मैंने इसको कहीं पर तो देखा है हर खुबशूरत लड़की को देखकर लड़के बोलते हैं किसको कहीं देखा है मामा साब यह हमारे कॉलेज के एगरिकल्चर डिपार्टमेंट के हैड है आपके बेटी के बहुत सारे आर्टिकल्स आरे अगर वो कॉलेज में आकर स्पीच देगा तो स्टुएंट्स को मोटिवेशन मिलेगा ना अरे ने मुझे यह स्पीच होगा देना नहीं आता अरे उसमें अरे यार यह तो हई बस वाली है ना संगीत बहुत ही अच्छा है ना सिर्फ संगीत ही दिख रहा है क्या मामा समस्दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद बड़ी नानी यहाँ आए अब देखिए हमारे चीफ गेस्ट मेरा पोथा आ गया क्या कि एती करना मेरी कोई इच्छा नहीं है खौईश है अब हम गुणा सिंधम जी से अनुरोद करते हैं कि वो मंच पर आये और दो शब्द कहें मामा मेरे बारे में भी दो बाते हैं वेलकम से नमस्कार आप सबने खाना खाया गया लिट्टी पकड़ने वला हाथ है पहली बार माइक पकड़ा है तो समझ में नहीं आ रहा है कि शुरुआत कहां से करूं आपका संगीत बहुत ही अच्छा था अच्छा वैसे बड़े बीच और एक अच्छा शब्द दोनों भी एक समान होते हैं जैसे कि अगर हमें एक अच्छा बीच अच्छी जमीन में बोते हैं तो वो सौ गुना ज्यादा फसल देता है जब इन्होंने मुझे यहां पर बुलाया तो मैंने तुरंध हां के दिया ज्यादा दर माबाब देखा अच्छा है ना विदेश में पढ़े लिखे लोग भी खेती करते हैं लेकिन स्रिफ भारत ही ऐसा है यहां किसी को खेती नहीं करनी है जो अनपड़ है वही खेती का काम करेंगे और कोई नहीं करेगा मैं सर्फ किसान और कृष़ी की तारीव करनी के लिए नहीं आया हूँ लेकिन मैं ऐसा क्यूं कह रहा हूँ यह मितें निकाल रहा हूँ LOL किसाननों को मिटाने के लिए एक टीम बनाई जा रही है अरे मामा देश द्रोही बोलके कहीं अंदर ना करने आपको आप डर क्यों रहे हैं मैं हो ना अरे आप चुप रही है माराज अरे इतने बेशरम लोग जब जिन्दा हैं तो हम क्यों मरें इस दुनिया को बनाने वाला सिर्फ भगवान नहीं है अना जुब जाने वाला भी भगवान है अरे हम किसान हैं ये बात गर्व से कॉलर क्या बात है देखो बच्चो आप इंजिनियर बनिये डॉक्टर बनिये या वकील बनिये चाहो तो आप राज निती में भी जाईए लेकिन साथ में खेती भी कीजिए मेरा तो मानना है कि अगले ऑलिम्पिक में आप कितने मैडल लाने वाले हूँ इससे ज्यादा अगली पीड़ी में कितने लोग खेती करने वाले हैं ये बात बहुत जरूरी है और यही हमारे घर की और देश की जरूरत है मैंने ये सब तालियों के लिए नहीं बोला है कोई किसी के सामने हाथ न पहला इसलिए बोल रहा हूँ भविश्य में किसान बनने वालों के लिए मेरे धेर सारी शुपकामनाए है और मुझे जो मौका दिया गया है उसके लिए धन्यवाल मालिक बेटे ने अच्छी स्पीच दी ना आखिर बेटा किसका है मामा आपकी स्पीच सुनकर मन कर रहे हैं कि पूरा का पूरा खजाना लुटा दूँ आपके उपर आपे सोने की मुद्राएं नहीं चाहिए वह पचास पैसे वाले किस बस में जाती है वह पता करके बता दे पास ये लीजे नाना जी आपके लिए गर्मा गरम सुप अरे वाँ थैंक्स बेटा बेटा एक दिन की चुटी चाहिए थी मुझे क्या बात है सर इतना परिशान क्यों लग रहे हो नहीं बेटा मेरा पुता दस दिन से लापता है मुझे लगा लौट कर आ जाएगा लेकिन बैलों का रिस देखकर वो लौट कर आया ही नहीं वो एक लड़की स प्यार करता था कुछ आदमियों ने उसे धंकाया भी कि दूसरी जाती के लड़की से वो प्यार वियार ना करें और उस दिन के बाद से वो लौट कर नहीं आया अरे ऐसा कुछ नहीं होगा सर कहीं क्या होगा वापस आ जाएगा पूश्टाच कीजिए बेटे जरा तुभी ना अब बनाबर हो गया और आज की बाद छुट्टा नहीं है ऐसा मतएगे कुछ आप चुप हुप इसा होना चाहिए आप दोनों बहुत अच्छी बाते कर रहे हैं है है जब सब लोग दो रखटा रहे थे अवब ताली बजा रहे थी vet क ost怕 are you a to my potential का अब को देख़ा का अ कॉलज में देखा था नहीं नहीं उससे भी पहले बस में यहाँ से भी पहले किस से पहले खुशी में भी और गम में भी जॉली सोडा इस पोस्टर को देखकर मैं चाओं गया था और सोच रहा था कि यह लड़की मुंबई में रहती होगी क्यों खुशुरत लोग सिर्फ मुंबई में रहते हैं क्यों मैं मॉडल नहीं हूं तो फिर अभिनेत्री हो क्या अज कल का फार्शन पाशन टीवी देखने वाले जानते हैं कितनी तकलीफ होती है अपने हमारा सोड़ा पिया है हाँ अच्छा दीस्ट है ना सूपर है मिक्सिंग के लिए सही नहीं है सारे लोग वॉमिट करके शिकायत करते हैं हलो वो क्या है न कि उसमें तोड़ा पानी मिला करके अरे मामा क्या कर रहो कंप्लेन असा था इसलिए होने बता दिया बाई हर गली में अपना मंडल होना चाहिए है सुनो घर में इतनी सारी कारे खड़ी है यह सब छोड़के लोकल बाज शेरिंग ओटो में सफर करना अच्छी बात है क्या बहुत अच्छा है मामा यह सब पापा का कमाया हुआ है जिस दिन मैं इतने पैसे कमालूंगी न उस दि से भी अपनी रड़की है तुझे छोड़के कहां जाएगे चिंता मत कर क्या माम मुझे पहले याद दिला देती तो मैं कल केले का पूरा गुच्छा लेकर आता ना मैं बताने ही वाली थी लेकिन किसी काम की वज़े से भूल गया है यह सब क्या है गुड़ा तुम्हारे घ जारे पागल वहां से मिलिया ना चलो गर पे अब इसना शर्मानी की जरूद नहीं है यह देखो कौन है यह लड़की अपनी विरादरी की है गोड़ा सिंगम की बेहन की वेटी है लड़का दूसरी विरादरी का है यह देखो ना पब्लिक प्लेस में कोई ऐसे दान दिखाता है क्या ए तो किस गाओं का है कौन है क्यों आप कौन है यह क्या करें आप पूछ के देख पता चल जाएगा तेरे बाप का नंबर दे क्यों अरद है मेरे फोन अहां बोल बेटी मैं कोड़ी आर्सू बोल रहा हूं एक जरूरी बाद बता दूं तुम्हारी लड़की जो है ना बस्टोप पे प्यार कर रही है यह मेरा फ्रेंज है थोड़ा समाल के रखो हमारे खांदान के लड़किया ऐसा नहीं करती है मेरी बेटी कहां जाती क्या करती है यह देखने के लिए गुण सिंगम है ना फोन रख हां आज क वजब तीन सो बार उठक बैठक करनेगा तू हमारी ब्रादी के लिचों का छेड़ता है यह कर रहा है अगर तीन दिन भी लगे तो भी लगाना है चलोट अचलोट गुणा वो मेरा फ्रेंड है गुणा ऐसे ही खाड़े ओकर बात कर रहे थे और दंदी गंदी बाते करने अले लगे फोन भी चिल्लिया मत्से उनने छोडना वत गुणा हूं अब हूं झाल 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 जातिवाद पार्टी चलाना जात के नाम पर व्यापार करने वाला जाति को मिटाने की बात करके उसे पालने माला इन सब को चला कर राक कर दूँगा चलो उड़ाओ इसे कहते हैं पढ़ा लिखा जाति चलो चलते हैं अपने अरिये में अपना बढ़ने लगा ये बात याद रखना है अगर उसे किसीने भीगाडने की कोशिश की तो एक बात याद रखना एक कोड़ीआार्सू उस पे भारी पढ़ेगा एप मामा, सोडा बोटल के बारे में फूर डिटेल पता चल गया, नाम है कनका, आहा, क्या शुद्ध नाम है, तो मेरी मा शियुगामी ने मेरा नाम चाइनीज में रखा है क्या, एकलोती ओलाद है, बहुत पैसे हैं, कार में चल सकती है वो, इतना धन्दोने के बाद भी वो बस मे चलती है, क्योंकि उसे साधगी से रहना पसंद है, इसलिए मैंने उसको पसंद किया है, मामा, हस क्यों रहे हो, नहीं यार, उस लड़की की साधगी उसके चेहरे पर दिखाई दे रही थी, मैने तो उसको डूड लिया, आप एक गोगल हो मामा, गोगल नहीं, गूगल, आज के बाद कभी रेस्ट करना हो, तो ससुरी जी के घर पे, ऐसे शरीर एंट रहा है, लगता है, पूरा बकरा ही निकल गया, पापा, आपने कभी प्यार किया है क्या, ये सवाल किस से कर रहा है, पता है, ये यहीं पर है क्या, पापा, आपको उतरने की जरूद नहीं है, रोड़ पर खड़े रोगे, अच्छा नहीं लेगेगा, इससे पहले रत पर बिठा कर लाते थे, क्या, कितने का दिया माजी, पापे बहुत महेंगा है, पापा, उस लड़की को दिखिए न, पंदेर रुपे के दो दीजिए, बाकी सब तो सस्ते बेच रहे हैं, आप इतन मुझे गर्व से देख रहे हैं या हीन नजर से देख रहे हैं पापा, इससे प्यार करेगा या शादी करेगा, क्योंकि आज कल के लड़के जिससे प्यार करते हैं उससे शादी नहीं करते, और जिससे शादी करते हैं उससे प्यार नहीं करते, प्यार करके शादी करने वाल लेकिन कल जब ये बात घर में सब के सामने खुलेगी तो सिर्फ तेरी बहने ही नहीं, तेरी मा भी पूरे घर को सर पे उढ़ा लेगी, उस वक्त ये मत कहना कि मैंने पापा से पूछ कर प्यार किया है, मुझे फसाना मत, अरे रे रे, ऐसे चोर निगाहों से मुझे मत देख, मैं डर रहा हूँ, ओके, चल बाइक स्टार कर, ठीक है, एक बात सुन ले, तुझे दादी से लेकर छोटे बच्चों तक को समालना होगा, बेटे, कभी भी परिवार ना भी खरने पाए, ठीक है पापा, क्या जॉमी, कैसा है तू, कोडियारसू, जरा पुली स्टेशन आ सकते हो, अरे आज शादी है, सुब महरत निकला है, मंगल सुते देना मेरा काम है, बात क्या है, उदे शंकर नाम के लड़के को जो तुम लोगों ने बहुत पीटा था न, उसकी कंप्ले नहीं है, किस ने क्या है, गुणा सिंगहम ने सर, आप आओगे, तो दस मिनिट में काम खतम हो जाएगा, कल नाइट राउन पे काम गया था, सर कलू मली था, वाकी टॉकी कैसे कुम हो गया, साहब, इंस्पेक्टर, गुणा सिंगहम जो बोल रहा है, वो सब जूट है, वो उसके और मेरे बी अडले दस मिनट में भाई वहाँ पे होंगे, कोडियार्सू, गुणा सिंगहम ने आपके आदमी को उठा लिया है, पिछले मैंने बैल की रेस चब चल रही थी, तब मास्टर जी का बेटा जिस लड़की से प्यार करता था, उससे बात कर रहा था, एक कौन है तो, टेको भ राजनिती करने और राजनिता बनने के लिए त्याज करना चाहिए, जैसे इसने किया, विडिन्स नहीं मिलना चाहिए इसलिए, उसकी बाडी को जला कर उसकी राख कुनती में बहा दिया, मैं उसकी राख भी नहीं देख पाया ऐसा कर दिया उन लोगों ने कोड़ियार उसका बैग्राउंड मत देखिए सर इसमें करणित मास्टर जी का बहुत नुकसान हुआ है मैं वहाँ शादी में था और तुमने मुझे यहां बुला के फसा दिया अरे अभी जा सकते हो सच में हाँ कितना हो सकता है 10 लाख 20 लाख 25 लाख बात करके देखते हैं जाके बोल अरे मामला भी गड़ जाएगा आप खुदी जाके बात कीजिए इंस्पेक्टर गुस्टे से मारा था मर गया फाइर तो नहीं हुए ना मतलब आपने उसको मारा यह आपको बूल कर रहे हैं हम अच्छा सुनो स्वामी होने वाले मंत्री को सेल के अंदर लेकर जाओ कल कोट मैंने प्रोडूइस करना है यह उठ उठ ना आज तक सुवामी तुम्हारी तंखों के लिए काम कर रहा था आज पहली बार सुवामी ने सरकरी तंखों के लिए काम किया है पुलिस मुटबाबाद! पुलिस मुटबाबाद! शादी के बीच मैं भाई को आरेस्ट कर दिया पुलिसनAA तुम मेरी बीबी के भाई हो इसलीज़ तुम लोगों को अपने गहर में रखा ये मैंने गलती की यह सब शुनकर मेरे रॉंग टेखड़े हो रहे हैं इस मामली के वाजय से अगर मेरी कमपनी में कोई प्राब्लम माई ना तो फिर अरे नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा जीजा जा जाओ मामा मामी आ रही है औरे मामा कहा जा रहे हैं मंदिर में अरे आजमने नहाया नहीं है मामा तरह सौल आपख्र एंदर चाय पीने घया था ममा तरह मेरे कंस मामी को पताने के लिए पानी में अगल कर मुझे मानना चाहते हreon Comes बेटकर अराम नालो ना तरह के सोके न आलोंगा अपना है इधर अम Hindवि इधर फैंसी कांपर्टीशन में आएं क्या है भगवान वेंके ट्रामा पांडुरंगा गोविंदा गोविंदा ये कार्थी के ने सॉरी कार्थी के क्या मामा आपको पंचा मुरित लड़ू का फर्क नहीं पता है क्या चला गया आप सिर्फ खास दिनों में ही मंदिर आती है या हर रोज आती है मुझे रोज ना पड़ेगा क्या माई लाड मेरे मुवकिल पर आरोप लगाया गया है लेकिन इन्होंने समाज की बहुत सेवा की है पड़े पैमाने पर व्यापार करते हैं ये पासपोर्ट को हम कोर्ट में सरेंडर कर देते हैं आप से विंती है कि इनकी जमानत मंजूर कर दीजिज़ सहब इन्हें जमानत देनी है या जेल भेजना है ये मैं तै करूंगा छात्र का खून किया इन्होंने इनके गाउं में जाने से दंगा फसाद हो सकता है इसी लिए इन्हें 200 किलो मीटर दूर इस्थित मदुराई शहर के पुलिस टेशन में पहुँच कर दोनों वक्त साइन करना होगा मंजूर है मंजूर है साहब अच्छा ये बताओ सुबे के समय साइन करने के बाद रात को तुम्हारे आदमी कहा पर ठहरेंगे अच्छा तुम्हे तिरूपती कुंड तालाप पता है क्या और ग्रेव का पेड़ पता है पता है वो क्या करता है ये भी पता है जमीन के पानी को खीच लेता है करेक वो पेड़ तालाप को चारों तरफ से घेरे हुए तुम्हें काम करना है तुम्हें हर दिन साइन करने के बाद सीधे उस तालाप पर पहुंचना है और दस डालियां काट कर तालाब के उस पार उन्हें पहुंचाना है ऐसा करोगे क्या? करूँगा साहब आईए सर आईए क्या भाई इतनी जल्दी? दर्वासा बंद किये भी ना बैठे हो? बंद मत कर! जेल में भी ऐसा ही खुला रहेगा इसी तरह रहने दे बातरूम में पानी मट डाल पिशाप की पदबू से मुझे उल्टी होनी चाहिए पूरे दिमाग को उखाड़ कर फेगने जैसा महसूस होना चाहिए मेरे खुद के गाउं में कदम रखने से रोग दिया ना मैं किसी भी आयोजन में शामिल नहों सकूँ ऐसा कर दिया उसने भाई! उपर बैठीए ना जेल में चाय नहीं देते हैं रे बेवकूफ जमीन पर बैठना है और जमीन पर ही सोना है मेरे खाने के लिए अल्मूनियम की थाली लेके आ ऐसे ही जेल में देते हैं जेल से बाहर आगयो जेल की बात मत करो बाई जाओंगा मैं वापस जाओंगा उस गुड़ा सिंखम को मार के जेल जाओंगा तब तक ऐसे ही रहूंगा बत्तियां बुझा तो मुझे नींद नहीं आती है बहुत घना जंगल है तू अपना मूँ बंद रख अए बगवाने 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 क्या है कुछ नहीं तुम मुझसे प्यार कर रहे हो या फॉलो कर रहे हो प्रीज प्यार ही करता हूं किया अगलि आरे बंद और खॉलो आरे इसम्हार रहेुह अगर हम्मद है तो मेरी आंखों में देखकर अपनी राइट हैं को लेफ्ट हार्ट प्र रखकर मैं तुमसे प्यार करता हूं आपने दिन शादी क्यों कि ऐसा फील करूंगा इतने दिन शादी क्यों नहीं किया ऐसा फील करूंगा और तुम भी शादी के बाद मेरे साथ बहुत खुश रहोगी कसम से कहता हूँ यही अपना घर है मैं चाहूं कि अरे कोई देख लेगा आजाओ वह वहाँ पर जो दिख रहा है वही अपना खेट है कुपसूरत है वहाँ तक मुझे कुट्टे की तरह इधर उधर भगा कर उस पेड़ को कटवा रहा है और उधर वह मेरी बहन की बेटी से लव कर रहा है हाँ ए आज तक जो भूला नहीं सकते वैसा हाथसा और ना भूलने वाली बहानक मौत अपने राज्य में कहां हुई है यह बताओ बहुत है भाई नागर कोईल में बहुत बड़े गुंडे हैं ब्यासर वाड़ी के मेले में दो टिमों के भी जगड़ा हो गया भाई मद्रई में भी दो परिवारों के पीच दुश्मनी थी भाई इन सबसे भी बड़ा बहुत बड़ा पूरा शहर इसके बारे में बात करें ऐसी मौत गुड़ा सिंगम की होनी चाहिए हलो बोलो ना हमेशा हसते रहते हो ऐसे लगता है फोटो खिंचवाने के लिए खाड़े हो तो क्यों पसंद नहीं है क्या हम इसके लिए भी हस होगे हां और गया इसलिए मैं तुम्हें पसंद करती हूं ठीक है मारो इन है मामा सामने बच्चे मामा अरे वह बंच गया है फगा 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 जल्दी अलो निकाल जल्दी निकाल बंच गया वो और जल्दी निकाल अरे वाप्रे आज के बाद जरा होश यार रहना बेटे अरे मुझे कुछ नहीं हुआ है पापा अरे सुनो मोच इस पर में आई है उस पर में क्यों मालिश कर रही है तुम तो चुपकर मोच उस पर में है तो दर्द यहां पर हो सकता है सुनो भागवान है साले सहाब को कोछ नहीं हुआ है जोड़ाता कारी काड़ी कर्ठ अरे नहीं मिला क्या है अरे बाप रहे चोट मुझे लगी है तेल का मसाज उससे हो रहा है इस दर्द से ज़्यादा वो देखकर दर्द हो जो वहां पर चल रहा है। मैने पाया सूप बनाया है। बेबी मा आप क्या कर रहे हैं? पंक्का जाल रहे हूँ। बाप्रे बहुत ठण लग रहे हैं, जारा आराम से करो बेबी अमा। अब है सुन! मामा! इतना दर्द हो रहा है क्या नहीं बहुत मज़ा रहा है अब तू क्यों रो रही है कुछ भी नहीं हुआ है दो बार गुणा से दुश्मन ही निकाले की कोशिश की है अढ़ी के पास तो बहुत बड़ी सेना है आपके जबानी काफी हो नको रोकने के लिए ठीक से पीरा बड़ी रानी पापा करो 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 पती को विगाड़ने वाली यही लोग है नाना आप नशा नहीं करते क्या हर किसी को कोई नशा होता है मुझे तो अपने परिवार का नशा है तब ठीक है कोणा को इसकी आदत नहीं क्या बात कर रही है थीक है अब चलो सब लोग बाहर बैटकर खाना खाते है अरे नहीं क्या करता हूं ना अरे जोड़ना नहीं लेकंटे शंकर बगवान की जाए जॉली ब्रो आपके लिए भी बनाओ क्या गुणा लुक जयाओ मैं भी आती हूं मैं गुणा के पास बैठ क्या चिला रहे हैं को ना किल कॉलेज की फीज भरनी है भूलना मत वह सब पढ़ने वालों के भरते हैं तुम्हारे जैसे फेस्बुक अपडेट करने वालों के लिए नहीं चुपकर एं मैं भी फूट बहूंगी सब लोग यहाँ देखो स्वामी सभी जरा रुच जाए स्वामी यह मारी माता काली माता जरूरी कहो लेना बात कर गया तो बेटा जरा वहां पे जाओ आए इसले ऑफिसर बुला रहे होंगे हेलो बुलो कहां हो और तुम कैसे हो ठीक हो बस मामूली सी मोच है मैं तुमने अभी देखना चाहती हूं आओगे क्या अरे बाप रहे यह नहीं हो सकता दीदी जीजा जी सब लोग देखने आए हैं भाई को कुछ हुआ तो सब लोग देखने के लिए आ गए हमारे बीच प अरे बापरे ऐसा सोचने से भी डर लगता है तुम्हें बोलना ही होगा क्यों मेरे चोटे मामा ने पापा को सब कुछ बता दिया है क्या कह रही हो फिर पापा ने मुझसे कुछ पूछा तो नहीं हम खोदी सामने से बता देंगे यहीं उनकी इज़त होगी एक किसान को अपनी बेटी देने के लिए आप इतना सोच रहे हो बढ़े लिखे और पैसे वाले होते हैं उनको देखकर जलने का जमाना चला गया है सर अब तो जल्दी ही किसानों को देखकर जलने का समय आने वाला है पढ़ाई करके फॉरण जाकर एक लाग रुपे कमाने वाले लड़के से अच्छा तो अपने गाउं में किसान का काम करके दस जार महिना कमाने वाले को मुझे इज़त देना आता है देखो समस्या अभी कृषी की नहीं है वैसे तुमने अपने पापा को सब बता तो दिया है ना पापा को लड़की दिखाने के बाद ही मैंने प्यार करना शुरू किया ये तिल्ले नाईकम की बेटी उन्हें पता है ये क्या निया चक्कर है देखो मुझे कोई अतराज नहीं है मुझे पता है कि तुम्हारा परिवार बहुत बढ़ा है तुम अपने परिवार से बात करो उन्हें कोई अतराज नहों तो रिष्टे के बात कर लें अभी उठा लो अब आपको नोड़ना है हम लोग पी लेते हैं ठीक है मैं आता हूँ चलता हूँ बेटे वापस आओगे अपने बाप की जैसे ही करोगे मैं समझा नहीं अगर मेरे घर पे लक्षुमी आई तो फिर मैं यहाँ जरूर आऊंगा वो मेरी बेहन थी बोल कर गए थे लेकिन वापस नहीं आये बेटी पैदा होगी तो आएंगे बोला था ना अभी तो लड़का पैदा करके फेजा है ना आऊंगा पक्का आऊंगा ससुर जी क्यों बेह मारना यह फैसला कर लिया है उस तरफ से जाओगे तो गाहाँ 10 किलोमेटर दूर है और इस तरफ से जाओगे तो गाहाँ 7 किलोमेटर दूर है इस तरह बीच जंगल में आकर मार खाओगे तो कौन बचाएगा तुम्हें डरना मत हम लोग तुझे आज मारने वाले इधर जंगली जानवर बहुत है वो तुझे खा लेंगे इसी लिए हमने इस जगे को सेलेक्ट किया है अगर मैंने मारा तो यह सारे जंगली मरने जाएंगे बेचारे क्या कर सकते हैं रूचा एक तरकीब बताता हूं तुझे अगर मैं इनके हाथ लगया तो यह मेरे साथ बहुत इंजॉय करेंगे तुझे इतना डर रहा है तुझे बहुत ही भादूर है ना क्या भादूर हूं चुआ हूं मैं तो आवा सुनते फुदक फुदक करके भाग जाता हूं देख भाई बहादूर ही दिखाने आला ठीक है भाई अलो डिया अउस्पिटले क्या यहां गुड़ जंगल में बहुत बड़ा एक्सिनेंट हो गया है काफी बड़ा एक्सिनेंट हो गया है सर यहां पर कुछ 15 लोग मार खाकर जखमी पड़े हुए हैं सर असर जल्दी आ जाये ना सर सर उसमें से एक पीला शट प उसमें से जो काला शट पहना हुआ है न उसका हाथ टूटकर हैं लेफ्ट हाथ वह बहुत तडब रहे हैं सर एक अबुलेंस काफी नहीं होगी क्योंकि सारे लोग जंगली भैस की तरह लगते हैं यहां पर हैं अगर तीन अबुलेंस भेजेंगे ना तो सबको उठाकर ले जाने में आसनी होगी आरे होना आजो यह सब क्यों मामा जब ठीक करना है तो ठीक से करना है अब ही मैं मारूंगा और तू भी मारेगा ओके डिशा डिशा कर दो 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 जागे उसके तुमने कर दो तो मामा ऐसा मारो कि उसके दोनों कान के पर्दे पढ़ जाए मामा हमार्षा मथाता देते सद्रे के वीफे मिला करें कि खाया खुए कि खायाद रे कॹए साइए, साइए, छोड़ना नहीं, छोड़ना नहीं है, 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 क्या हुआ, तु लाइन पे गया, रोपी कहां है, जमानत मिली या नहीं मिली, जमानत ना मिले ऐसी दुआ कर, जमानत मिल जाये दुआ करूंगा, अगर मिल गई ना, मर्द है तो सामने या, भाग गए ना, इस शादी को रोकने के बारे में सोचा ना, तो उन सब का हाश्र यही होगा, अपने परिवार का कोई हुआ तो, चाहे कोई भी हो, घर में दो-दो लड़किया हैं, फिर भी तु बाहर की लड़की से शादी करेगा, देखा ना बेटा, घर में समस्या हो गई ना, पापा, मैं इसमें क्या कर सकता हूँ, देख बेटा, मैं उन लोगों के सामने गिड़गड़ा नहीं सकता, अगर किसी ने भी मना किया ना, तो मैं राजी नहीं होगा, अगर किसी ने भी मना किया ना, तो हम जित से कहें के उस ये ज़रूर होगा पपा। मेरी मा नहीं है महालक्षमी है मेरा मतलब सती लीलावती किसी को अपने पैर पर गिराने के लिए सोच ले ना तो अपने पती को भी नहीं छोड़ती बिलकुल रड़ चंडी है वो आई मेन एकदम चंबल की डाकू एक्शन केंग जोड़ मुझे जोड़ते क्या है और तीसरी स समयुकता आसूं की नीद आसूं ही उसके हथियार है वो उसके जरिये सब कुछ हासिल कर लेती है तुम्हारे अंदर सब्सक्रासी शर्म इमान दया कुछ है या नहीं पता नहीं क्यों तुमसे शादी कर ली मैं रानी की तरह रहूं इसलिए मेरे पिताजी ने मेरा नाम तो कहूंगी तुम लोग मानोग या नहीं हां मानेंगे ना मानोगी ना तो चलो सब निकलते हैं पांचवी पदमावती बहुत प्यार करती है वो सिर्फ अपनी बच्ची के लिए जी रही है अगर उस बच्ची को कुछ हो गया ना तो वो क्या करेगी पता नहीं अगर यह लोग ऐसे हैं तो जीजा लोग इनकी अलाबा कनका का मामा भी ना क्योंकि सरकारी वकील इस मामले में सफाई नहीं पेश कर पाए इसी लिए यह अदालत तुम्हें जमानत देने का फैसला सुनाती है इन सबसे अगर हम डर जाएंगे तो आम इंसान बन जाएंगे यार चल देख लेंगे अरे ये क्या उसी का फोन है यार हां हलो क्या ये सब लड़की भी पसंद कर ली चादी भी कर रहे हो उसके माबाप रेडी है क्या चल रहा है वहाँ पर क्या कर रहे हो तुम आजे डिदी अरे ऐसी कोई बात नहीं है ज़िदी मैं देखते हूं कि मेरी इजासत के बिना भाह कुल मिलाकर एक तरफ रामयन और एक तरफ महाभारत को संभालना होगा अभी तो शुरुआत हैं है नहीं है है अद्या मा आइडर के हिसाब से पहले मेरे घर गाड़ी लेकर छलो वहा से शुरू करते हैं कोड़ी आर्शू हमारा मसिए कोड़ी आर्शू जिनदाबार हरे वो क्या कोई सत्यागिर्य करके यहां पर याए है चलो अंदर जा तुम लोग को शर्म नहीं क्या चलो जाओ यहां से हमारी विराधरी के लड़ने तो किसके सामने बोल रहे हैं वो मेरे मामा है उनको हग है मुझे डाटने का जा तुम लोग अपनी शगल दिखाने की दुरत नहीं है इसे बोल दे यहां से चला जाए अब हमस्कार जी सब ठीक हरा है हलो कौन क्या मैं तिरी दी बोल रही हूं दी बोलो दी चार पांच लोग मिलकर तेरे चीजाची को मार रहे हैं क्या का मार रहे है ठीक है भी आरह हूं तो कौन सी दी है ममा पता नहीं यार कॉन है पूछा तो चिल्लाने लग गई कॉन सी दिदी है पूछूंगा तो जान से मारेगी अगर तेरी मा होती तो तुझे फोन करती ना कॉन हो सकती है दूसरी दिदी या तीसरी दिदी दूनों में से एक पकड़ूगे दूसरी ही होगी कि ऐससे मार खाने वादा मौसा है सब उसी को पीटते हैं कॉम cynशी को कुछ लियूंत क्या मौसा हमेशा माले काता है अगर जग रहा होता तो तुझे फोन करके क्यों बुलाती मैं काफी नहीं हुआ कोछ रिष्तेदारों के भी जर्म को लेकर जगरा हो रहा है तो तेरी जीजाजी सुलजाने के कोशिश कर रहे है मामा मार खाने वाला मेरा बाप है क्या अभी आता हुदी ने भी चलता हूद अरे उदर मेरा बाप मार खा रहा है तुझे खाने की पड़ी है मोटी कहीं कि आकि तुझे बताता हूद अरे जल्दी चलो मामा जल्दी चलो क्या कर रहे हो गारी जल्दी खुबाओ बैठने दो चलो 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 अब भाद लगा फे दिखाए ने सोचना है कि दुशने वाला कोई नहीं है यह तो लोगों का बाप आ गया है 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 यह ले है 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 यह जो ना नहीं है अच्छे मार भशी मार भाद लुख जो बांदे नहीं है कोई भी मेरे जीजा जी पर हाथ उडाएगा ना तो उसके टुक्डे टुक्डे कर दूंगा क्या हुआ था पोड़े अर्शु जमानत पर बाहर आ गया ना तो ये लोग मेरा बैनर हटा कर उसका बैनर लगा रहे थे तुमने नए नमर से फोन क्यों किया था अरे मेरे फोन में बालेंस नहीं था इन में से किसी का फोन चीन का फोन किया था चला अंदर आजा एक अच्छी ख़बर सुना ने आया था इतने में यह सब हो गया यह शादी के बार में क्या वही तो अब तक उस बुद्धीमान ने बता दिया क्या मुझे लगा था कि ऐसा किसी ने नहीं बत करता हूं उनका भी बहुत बड़ा परिवार है प्यार करता तो अच्छी बात है पर मैं सुच रही थी कि किसी पहचान व्याली लड़की से शादी करता तो अच्छा रहता ना ए मैंने तुछ से यह सब कहा ऐसा किसी से भी कहना मैं था मैं नहीं बोलूँगा तुम्हारी शादी में सबसे आगे मैं खड़ा मिलूँगा धन्यवाज जी जाजी ठीक है इसलिए बोला था न मामा पहले मेरे घर आने के लिए देखा ना कैसे पॉजिटिव वेवस आ रहे हैं अभी तक मेरी बात खत नहीं हुई है बोलिए ना जी नेम्स में मुझे कोई बेज़ती नहीं चाहिए ठीक है जी जाजी दूसरा अभी नहीं बताओंगा वरना तुम लोग टेंशन में आ जाओगे तीसरा रेशम की धोती और साथ में कुर्ता और पांच तोला सोना तू अपना मूँ बंद रख गुणा सिंगम की शादी में ट यह शादी में इसलिए कर रहा हूं था कि आप दोनों भाई मन से गिलेशिक भी मिटा सको पापा की यह इच्छ है क्या कहा गिलेशिक में मिटा दें यह कभी नहीं हो जकता यह कभी हो ही नहीं जकता मैंने उसको अपने कंधे पर उठा कर पाला था जायदात की लालच में बड़े लोगों के सामने मुझे बेज़त करके कोट लेकर चला गया कहा कोट में अंडरलाइन उसकी ऐसी नियत की वज़े से ही भगवान ने उसे बच्चे का सुख भी नहीं दिया जी जाजी एजी कि जरूत ना पड़े लेकिन जब माथ होती है तो इंसान की आखरी इच्छा यही होती है ना कि अर्थी को कांधा देने वाल अपना हो और जायदा तो हम मर जाएंगे तो उसके बाद थुड़ी ना लेकर जाने वाले हैं आपका जुठा दूद पीकर वह पले बड़े हैं आप बुलाओंगे तो आ जाएंगे मैं उने लेकर आता हूं जीजा जी मैं तो अपने बेटे की शादी में भी उसे नहीं बुलाओंगा तो फिर मैं तेरी शादी नहीं करवाओंगा अरे तुम क्यों से खामोश बैठी हुई हो पती सिर्फ बोलता जा रहे और तुम अब तक आप MLA बनका संसाद में बैट शुके होते लेकिन उस गोना सिंहम ने आपको चौराएं पे बिठा दिया उसे चोड़ना मत्त कैसा है तो मैं ठीकूं भाई आप नहीं आये तो मैंने शादी कैंसिल कर दी मेरी शादी आपकी मौझूद्गी में होगी अगले मैंने चार तारीक को शादी है आप जरूर आईएगा कार्ट फिर से प्रिंट होने को दिये हैं तुम लोग जाके खाना खालो आप लोग जाईए तरी वफदारी से मैं बहुत खुश हूँ लेकिन अगले छे महिने तक मैं कुछ कर नहीं सकता समानत मिल गई आगे प्रॉब्लम नहीं होगी भाई समानत तो उसकी मिली है जो मैंने किया ही नहीं है लेकिन अब मैं किसी को खून करके जेल जाने वाला हूँ भाई उसकी बहन के बारे में बता लगा है आजाओ मेरे लाल मेरे काले तुम दोनों आने वाले थे न इसलिए देखो मैंने मुर्गी बनाई है आपका ये प्यार दिदी आपके इस प्यार नहीं मुझे बांद कर रखा है बहुत अच्छे खुश्बू आ रही है लाओ दो क्यों मेरा मुह नहीं है क्या खाने के लिए अच्छा सुन जो बोल रहा हूँ गलत मत समझ लगा तिरी माँ के दिल में इतना प्यार नहीं है वैभाव लक्ष्मी वैभाव लक्ष्मी है गलत नहीं है गलत नहीं है सुनिये खाना तयार है आजाएए हाँ आ रहा हूँ मैं खुशकबरी बता हूँ इससे पहले मैं थोड़ा खाना खा लेता हूँ क्या है बोल ना आप मुझे चिकन खिलाने वाली हो और मैं आपको शादी का खाना खिलाऊंगा पहले बोल कर दो देखो तू शादी कर बच्चे कर और बच्चों को मुझे दे दे मैं अपने हाथों से पालूँगी बहुत ज्यादा पैदा करके दे दूँ आदे मैं तेरे बच्चों का सुसु चिची सब साफ करूंगी क्या खाने के टाइम पर लेट्रिंग पर शाप की बात अच्छा लड़की कौन है कनका फिर चंदा हमने तो सूचा था कि तू चंदा से शादी करेगा किसी से दिल लगा लिया गलत नहीं है आशिर無ट दे दो अच्छा तुम हो जी जाजी कैसे हो मैं तो अच्छा हूँ सुनने में आया है कि तुम शादी करने वाले हो कहां कर रहे हो उसी बेवकुफकी बेटी से कर रहे हो जानता था मैं तू ऐसी हरकत करेगा उसने मुझे शादी में आने से मना किया होगा सीना ठुक के बोला होगा कि उसने मुझे पाल पोस्कर बढ़ा किया है एक नंबर का फालतू आदमी है हमेशा मेरे खिलाब बोलता रहता है वो शादी करवाने के लिए पांच तोला सोना भी मांगा होगा वैसे इतना सोना देना नहीं चाहिए तीन तोला काफी है मेरी बात सुनो वो आदमी शादी में नहीं आना चाहिए बस मैं कुछ और नहीं चाहता मुझे अगर बुलाना हो तो इनी दोनों को ना बुलाऊ क्या बात है इच की आ रही है दोनों भाई जायदात के लिए जखड़ा करने यह अच्छी बात नहीं है न जीजा जी आप दोनों को एक साथ एक हो जाना चाहिए नहीं मिलना मिलना है जीजा जी दिल में इतनी कड़वाहट क्यों भरके रखी है कड़वाहट नहीं कुस्सा है तो मुझमें घुस्सा नहीं है क्या अपने पतीको यसी खाना बना कर खिलाती रहे है। शादी करवा तो, यह कहने के लिए घर पर आई है जुप्चाब शादी में आने के लिए लिए बोल दो हां, ज्यादा बोलने वह नहीं हो होंगा मामा यह लोग ऐसे हैं तो जिर माओं ने लड़कियों को जरुम दिया वह क्या करेंगी मामा पड़ोस का घार है कैसी हो मैं ठीक हूं तुझे क्या करना है तुम लोग तो खुश हो ना भाई साब कहां पर है गए होंगे कहीं रोजी रोटी की तलाश में एई ऐसे दर्वाजे के पीछे बैठकर आंसु बहाएगी तो चप पल से मारूंगी मुझे आपसे एक बात कहनी है हाँ सुना मैंने खुश रहो वो भी वहाँ अच्छी लड़की है आप देखोगी तो आपको भी पसंद आएगी आप सब आओगे तभी तो शादी होगी ना मैं कैसे आ सकती हूँ ए सुन अगर तुझे जहर वगेरा पीना होना तो दर्वाज दर्वाजा खोल कर पीना पड़ना मर के सड़ जाएगी चुप-चप बैटिये बिचारी क्यों भड़का रही हो उसे अब मुझे गुस्त दिलाकर और बोलने पर मजबूर मत कर अगर मैंने कुछ उल्टा सिदा के दिया तो सब लोग मुझे ही बुरा कहेंगे रुप जाओ चंदा दर्वाजा खोलो चंदा चंदा जब से पैदा हुई है चितना अपने बाप का नाम नहीं लिया होगा उससे ज्यादा तेरा नाम लिया है उसने तुम पढ़ी लिखी लड़की हो तुम्हे खुद बताना चाहिए कि अच्छा बुरा क्या है अच्छा मुझे तुमसे बात करनी है दर्वाजा खोलो ना मैं तुम्हे नापसंद नहीं करता तुम एक बात बताओंगा तो तुम खुद समझ जाओगी खोलो दर्वाजा ठी जाओ यह से अभी तू शुरू करेंगे गाव में हर कोई मर रहा है पता नहीं मुझे मौद क्यों नहीं आ रही है मैं क्यों इस घर में बहु बनकर आई मेरी किसमत ही फूटिया है अरे नहीं उठाओंगा तू कर यह कौन से नंबर है हालो हाँ कौन है अचछा आप कहा हूँ अभी क्या बात है बहुत ना शादी की बंच मुझे तुझे जब करना तो जिस दिन-भी शादी करेगा उस दिन मैं अपने आपको बीजी कर लूँगा ठीक अभी आप कहां पर ओ तेरे घर में शादी करके जो मैंने पाप किये न उसको धोने के लिए काशी आजां पांच मिनट की जाओ मैं भी आ रहा हूं अपर आप कि अपनी मर्जी से अपने टाइम पर आएगा तो कैसे चलेगा जिजा जी बस निकल गई क्या बस नहीं निकली और नहीं मैं काशी गया क्यों नहीं गए अब नहीं उठाऊंगा पोन करना वो उठा नहीं रहें गाड़ी भी कहीं नहीं दिख रही है उनकी अब देखो उनका फोन है क्या उठाऊंगा मेरी जान है क्या हुआ गाउं से बुग आई है सवाल पर सवाल किया जा रही है एक के बाद एक मुसीबत मुझ पर बरस्ती जा रही है जब मैंने फोन किया तो उठाएने और आफ फोन कर रहे हैं मेरे कले में मंगल सुत्र पहनाना इतना असान है क्या मैं भी तुम्हारे साथ आजाओ तुम्हें मेरे साथ लाना इसलिए तुम्हें इतनी मुसीबत छेल रहा हूं कि मामा उनीका फोन आ रहा है जब्सक्राइब लुख जयाता तकलीफ हो रही है ना जानू अश्यानू मैं अबने फोन तो उठा आई मिस्यो यह आप क्या बात कर रहे हो बीवी ने जहर पी लिया है बड़े ऊस्पिटल लेके जा रहे हैं अगर उसे कुछ हो गया ना तो मैं किसी को छोड़ने वाला नहीं क्या हुआ मामा उसमें जहर पी लिया यार अरे पाप रे ट्रीट्मेंट नहीं करवाना है मुझे बर शवाब चाहिए बड़ना मर जाओंगी इसको देखकर लगता है किसने जहर पी है क्या दिती जहर क्यों पी लिया अरे आप ट्रीट्मेंट कीजिए ना मैं क्यों जहर पी हूँगी जिसको तुमने श्वादी करने का सपना दिखाय है तु पागल है क्या क्यों किया तुने ऐसा पढ़े लिखे लोग सुसाइड करने पर तुले विए हैं यही सिखाय जाते हैं तुम लोगों को एक जापड़ दूँगा सर इसका ट्रीट्मेंट करो वो जो बैठी है वो ट्रीट्मेंट नहीं करने दे रही फस्टेट दे द एक काम कर इस से शादी कर ले वरना इसकी लाश को ले जाकर दफ ना दे गई यह सक या है यह दिन देखने के लिए हम लोग साथ पले बढ़ें रहए मेरे चांदनी इतनी कमजूर है यह फैसला मेंने क्यों लिये तो मैं समझ में नहीं आया ना तिक है उस लटकी से बात करके मैं तुम से शादी कर लेता हूं इने मैं वचन देता हूं तु अभी अभी क्या भी उसे वचन दे यह बच जाएगी को रिखो रहा है वो और में देखेंगे अरे और मामा मामा रुको रुको उनको कुछ नहीं हुआ है अरे वो ठीक है मैंने जूट बोला था पागे नाम से जूट बोगा है कोई नहीं है मामा जी चुपके से नहीं सुन रही है मामा इस शादे के लिए कितनी तकलिफ उठा रही है ये बात मैंने उसे बता दी थी उस लड़की ने कहा थे कि मुझे सब कुछ लाइब दिखाओ मैं देखना चाहती हूँ कि आखिर चल क्या रहा है वहाँ पर उसने कहां से सुनना शुरू किया वह वहीं दीदी के घर से ही साथ में रहकर मेरे साथ खेल खेल रहा है ऐसा नहीं है मामा वो चल जाए मामा मेरे बात सुनो मामा मुझे तलाग दे दीजिए यह कैसी बाते कर रही है तू मुझे तलाग दे दीजिए साट साल के हो गए अब आपको तलाग की क्या ज़रूरत है लोग आपे हसेंगे नहीं क्या क्यों पच्चास साल की उमर में में बेटे के लिए घूम रहे थे तब लोग नहीं हसे थे यह तो कैसी बाते कर रही है तेरी जबान कटके गेर जाए बस कीजिए मा इस घर में बहुत जीलिया मैंने बस हो गया अब मैं चैन से जीना चाहती हूं परिशानी को और मत बढ़ाईए मुझे तलाग दे क्यों ऐसे बात कर रही हो मा तुम क्यों मुझे तकलीफ दे रही हो तुम लोग तुम लोग ही मेरे वारिस को छोट पहुँचा रहे हो तुम्हारे पापा दूसरे के घर में जाने वाले थे इसलिए तुम्हारी मा ने मुझसे मेरी पसंद नापसंद जाने बिना ही इन से श बेटी दी वो भी बेजुबान मासूम है जब उसकी शादी हो रही थी तब मैंने सबसे कहा था कि जहां उसकी शादी हो रही है उस परिवार के लोग अच्छे नहीं है मैं बहुत गिरगड़ाई लेकिन अच्छा परिवार है अच्छा घर है कहे कर उसकी शादी करवा दी गई और शादी के दो साल बाद ही उस शराबी ने उसका मंगल सुत्र छीन लिया उससे कहा कि वो दूसरी शादी नहीं करेगी और तुम सब लोगों ने भी उसे वैसे ही छोड़ दिया 65-70 साल के आदमी शादी के लिए लड़की ढून रहे है और उस 25 साल की लड़की के बारे में हमने कभी नहीं सोचा काम वाली को पैसे ना देने पड़े इसलिए मेरी नातिन को इस घर की नोकरानी बना कर रख दिया यही ना बस बहुत हो गया आज के बाद मैं अपनी बेटी और नातिन को कुछक नहीं सब आलोगी मा चाहरा दें मा जो जो बहुते हम कर लेंगे ना चाहराने दो उसे मेरी बात था से मां मां रुख जो मां कहा ना जाना दे तो आप उसी के बारे में सोचेगे हलो आपसे मुझे बात करनी है ने कला हूँ क्या आजी मिलेंगे तो अच्छा रहेगा ठीक आता हूँ आए नमस्ते बेटी ये क्या घर आए मैमान का स्वागित करना चाहिए गुस्य मैं नहीं जाना चाहिए आओ बेटा काफी लेकर आओ ठीक है देखो बेटा ये मेरी बहन है नमस्ते आपके पिता से शादी होने वाली थी आपके खांदान में लड़की नहीं देना इसलिए चोड़ो मेरे खांदान में शादी चित्रा और पूर्णी में मूरत में होती है तो ये शादी भी उसी मूरत में हो तो अच्छा है ये क्यों बोल रहा है उसके पीसे वज़े हैं मुझे पता चला है कि तुमारे घर में बहुत बड़ी प्रॉब्लम चल रही है यहां के लड करने के लिए चोड़ देंगे क्या हाँ सब्सक्राइब तू घबरामत वही तेरे गले में मंगल चुत्र डालेगा और इसे कोई नहीं बदल सकता आप लोग अपने आपको वही तेरा पती है पती है कह करकर बड़ा किया और अब जले पर नमा खिड़कने आई हो उसकी नही सुनी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा मानिक राओ कि बेटी आखिर भला जहर कैसे पी सकती है आपको हाट अटक आया यह जूट बोलकर महां जाकर चित्रा पोणी वहां में शादी की तारिक पक्की करके आए यह बेसती है मैं क्यों सिंदा रहू हूं मैं चलो आप सरकस दिखाने है क्या सरकस ही दिखाएंगे अभी देखते जा जीजा जीजा जी अरे इसकी बेटी हॉस्पिटल में थी ना तब खरीद लिया हो रहा शहर में दुकान ढूंडना कोई बड़ी बात थोड़ी ना है पर पता नहीं इसे कैसे मिल जाता है समझ में नहीं आता य भी क्या थोड़ी लिया मुझे पता नियुकान दिखानी है was और कि अधर गया दिखान दीचन कलेमें और क्लम ले को आधे तुम वातने देख में बहुत सालों से मेरे दिल में बाते हैं मो बोल कर मर जाओं क्या पानी करके सफारी सूट को उतार दे मुझसे परदास्ति हो रहा जब मैं मर जाओंगा तो मेरी मयत में धूती कुर्टे में आएगा कि नहीं आएगा बोल क्या हुआ क्या हुआ यह कहा ले जा रहे हैं इसे क्या करेंगे सबको बहुत जल्दी है तो मैं यहीं पर मर जाता हुआ है तेरी जेब में जितने पर सब्सक्राइब मर जाएंगे तो सब्सक्राइब अब जाओ यहां से पहले भावाल है शीव गामी है जो हमारे खर पर आकर हम पर राज करने वाली है अरे रुके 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 आपके परिवार में इससे शादी करो इससे शादी करो दो हिस्से में बट गया है ना देखे यही आप लोगी प्रॉबलम है परिवार में राजनीती नहीं होनी चाहिए राजनीती में परिवार हो सकता है वो चाहे किसी भी लड़की से शादी कर ले पर वो सोडा वाली इस घर में नहीं आईगी हमारा भाई है हमारे घर में शादी करनी पड़ेगी हाँ बिलकुल यह तो फूट गया चाली साइबा इतना है बचाए क्या भुक खड कहीं का कैसे ठूश रहा थो तो उस गुड़ा सिंगम से प्यार करती है क्या लड़कों ने बताया मैंने विश्वास नहीं किया हाँ मामा विश्वास कीजिए मैं सच कह रही हूं सुन मैं उसे बिलकुल पसंद नहीं करता हूं मैं उसे बहुत पसंद करती हूं तो उससे प्यार मत कर यह तेरे लिए भी जिन्दगी का फैसला मैं ही करूंगी को में पहले उसके घमंद को मारना होगा उसके बाद उसकी जैदात को फिर उसको मारूंगा नाराज हो क्या नाराज हो क्या? ऐसा कुछ नहीं है, अकला आपन महसूस हो रहा है आवास से लग रहा है कि तुम्हेरा मूड खराब है अरे बाबरे, मेरी आवास सुनकर पता कर लोगी कि मैं किस मूड में हूँ तुम्हारी आँखों को देख कर समझ सकती हूँ कि तुम केस मोड में हो मुझे अभी तुम से मिलना है ऐसा है क्या अच्छा अपनी आखे बंद करो अपनी रूम में सारा काम खत्म करके तुम मेरे लिए वेट कर रहे हो फ्रेश होकर तुम्हारे मन पसंद पिंक नाइटी पहन कर तुम्हारे करीब सोकर तुम्हें कस के पकड़कर तुम्हारे माथे को चूम लिया फिर तुम्हारी आखों को और फिर तुम्हारे होटों को तुम्हें के चूम लिया मेरे शोना तुम्हें चल्दी घर पर लाकर साड़ी पैना कर सिंदुर लगा कर तुम्हें बीवी के रूप में देखना चाहता हूँ मालेक हमारे केले के सारे पेड़ों को नश्ट कर दिया सब कुछ बर्पास कर दिया उन लोगों ने ये बगवाद बदमाशों ने ये क्या कर दिया सब बदमाश ने ये सब कर दिया मालेक मालेक हमारे थौरों बैलों को किसी ने मार दाना ना ये बदमाश कों represents किस जो शेतरा है बहुत बुरा हुआ मालेक अच्छा नहीं हुआ यह मुझे वहाँ पर देखने दो करता है कि अ जाते अधीघ विए करता हुआ kyu करता हुआ मालिक बैलों को खेतों में दफना दिया है देखे मालिक पहले ये कितने खूबसूरत लगते थे अब चारों दरफ सन्नाटा हो गया है बाई सहब पाँच हजार केले के पेंट दो प्यारे प्यारे बैल इतना सब कुछ खत्म हो जाने के बाद चाहे जितना बड़ा आद्मी हो दुख तो होता ही है क्या सर घर में इतना बड़ा मातम चाया है परिवार वाले आये नहीं किसी ने अलग कर दिया क्या गुड़ा सिंगम मातम है क्या नदी के किनारे बेड कटवाने में तेरा हत था न और हो सकता है उसी गुस्से में मेरे लड़के ने तुम्हारे केले के पेंट और बैलो को को अचना नहीं चौड़ूगा अभध लिए बड़ए के कोशिच किया आपको आपको जिदण नहीं चौड़ूंगा आपको आपको अज़ूंगा कि यह लेगा जाड़ क्या चीज है रहे भाई ने बोलो तो आदमियों को कट डालता अरे अब यहां आगे हो तो मूलटका के केव बैटे हो हमारे अरसू जैसा लटका मिलेगा गया देला खतम होने दो देखो फिर इसका जंडा कैसे लह राएगा मैं हमेशा आपकी मदद करूँगा आपको किसी भी चीज की जरूरत हो तो बेहिचक मांग सकते हैं उसने सिर्फ अच्छा इंसान होने का ढोंग किया था उसको अच्छी तरह सबक सिखाना होगा आपकी बेटी की शादी उससे नहीं हुई इसलिए दुकी मत होई है मैं कर लू आपके दिया इनोंने चोड़ दे चोड़ दे बहुत तर्थ हो रहा है कि दी आपके बिना खर सुना सुना लग रहा है मैं भी इतने दिनों से इंतिजार कर रहा हूं कि आप आओगी मा चलो न मा घर में इतना कुछ हुआ फिर भी आकर देखने का मन नहीं किया आपको मा चलो न मा दिदे दिदे ए सुन तु भी इनके साथ मिल गई है क्या है मुझसे बात नहीं करेगी मुझसे बात नहीं करना चाहती है दिदे ये मा क्या बोल रही है हमने कभी से नवकराने की तरह रखा था दिदे दिदे मुझसे बात करो दिदे मैं आपसे बात कर रहा हूं हमेशा मेरे सपोर्ट में बात करती थी न तो आप क्या हो गया आपको दिदे मुझसे जाने को कहो मैं चला जाओंगा लेकिन इसे ख ठीक है, जब भाई कहकर आओगी ना, तब देख लूँगा. मामा, अगर मैं सिर्फ आपका भामजा होता तो यहां कभी नहीं आता, आपका दोस्तु बच्पन से इसली आया हो मामा, यह सब क्या हो रहा है मामा, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है मामा, पुरुशत्म कितना बदल गया है, आपकी शादी को रोकने के लिए वो क्या क्या नहीं कर रहा है, अपनी चांदनी के शादी उस कोडिया रसू सो करवाने के बाद चल रही है, चांदनी के शादी पक्की करवाई है क्या, वो भी है खूनी के साथ, वही मेरा दामाद है, अब क्या करना है, कौन, वो खूनी मेरी चांदनी के साथ शादी करेगा क् यह सब हो क्या रहा है मेरी बेटी की शादी रोकने वाला तू होता कौन है चांदनी हमारी खर की लक्षमी है मेरे गुस्से की वज़े से उसकी जिंदेगी खराब मत करो तुझे इतनी चिंदा करने की ज़रत नहीं है जिसकी किसमत में जो लेखा है वही होगा तुझा जाके जलो तुम ईटावाली से शादी कर ले चंदनी मैं तुम से बात कर रहा हूं रुक को यह सब यहां पर हो क्या रहा है औहो गहां ऍट होटड़े जासकता मैं खून कर सकता हूं लेकिन शराब नहीं प्यूंगा तो फिर मामा आज तुमने इतनी क्यों पीली मामा आँ बोला तो था मेरी दीदी काकपती शराब पीकर मर गया था इसलिए मैंने ना पीने की कसम खाई थी लेकिन बहुत बेज़ जदी कर दी मेरी लगा था शराब पीने से दर्द कम होगा लेकिन वो तो दर्द और भी बढ़ता जा रहा है मेरा गर खुशियों से चेक रहा था लेकिन आज शमशान की तरह लग रहा है दूसरे को रुलाने वाला इंसान खुद एक दिन रोता है मामा सबकी वज़े मैं हूँ कह रहे हैं इसलिए किसी से ज्यादा प्यार नहीं करना चाहिए वो या तो जखम देगा या जखम दिलाएगा इसलिए मैं किसी से दिल नहीं लगाता और कोई मुझसे प्यार भी नहीं करती है सही है तुझे मुझे पर प्यार नहीं है चल मामा घर में चलते आजा मामा वह मंदिर है मैं अंदर नहीं जाओंगा अरे तो फिर नहां के आते हैं यह सब लोग इदर ही है ना मैं भी यहीं पर लागा मामा अपने बच्च तुम मुझे वहां लेकर जाएगी यह नहीं नानी मैं कह रही हूं ना वहां मज जाओ मानती क्यों नहीं आज मुझे वहां जाना ही है बहुत दिनों से इस दिन का इंतिसार कर रही थी कर दूं कार में रहना मैं बात करके आता हूं ठीक है पापा अरे सुनो कहा हो अभी आई जी बताए क्या लें गया नहीं वो सब कुछ नहीं चाहिए जी नमस्ते आपके सामने अचानक आकर ख़ड़ा हो गया आप सोचकर उलजन में होंगे ना करीनिया जब कॉलेच से आ रह कि निया किसी तरह उनसे संभलका रात हो गई पुश्टाच करने के बाद पता चला कि वो कोड़ी आरसु के आदमे निकले मेरे लिए मेरी बेटी ही सब कुछ है उसे सही सलामत आपके घर में सौंब दू तो मुझे चैन मिलेगा अब इस बारे में आप क्या सोचते हैं वो आप बता सकते हैं बहुत दिनों बाद आए आजा बैटकर बातिं करते हैं अरे बाहर क्यों खड़े हो आजाओ अंदर आओ मैं यहीं पडिक ओं बड़ा या बैठने के लिए बोल रहा है क्या बात है बापा सब को बाहर बैठा कर रखा है अरे ऐसे ही बाहर बैठकर बातिं करेंगे न तुम बैठो ना, आओ, दरसल मैंने एक फैसला किया है, क्योंकि मेरी उम्र हो चुकी है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मेरी सारी जायदाद सभी बच्चों में बराबर बराबर बांट दिया जाए, इसलिए सब को बुलाया है मैंने, मुनिम जी, जरा कागजात वगरा लेकर आईए, हाँ, बड़ी बेटी महा लक्ष्मी, तुझे क्या चाहिए बता? पापा, अभी ये सब क्यों? तुझे वो फार्म हाउस पसंद है ना, तो तू वो रख ले वैभो लक्ष्मी बेटी, तुझे क्या चाहिए? मुझे कुछ नहीं चाहिए पापा ए, तेरे बाप के दिल में क क्या है, ये पहले से जान ले, वरना बाद में पच्ताना मत, अपने बेटे को क्या दे रहे हैं, पहले से ही पूछ लो, आप अपने बेटे को क्या देने वाले हैं, पहले बताएंगे क्या? मैंने उससे पूछा था कि तुझे जायदाद या लड़की में से क्या चाहिए, तो उसने कहा था पापा मैं खुद कमा लूँगा। उस लड़की से उसकी शादी करवा होगे। यही कहना है ना आपको। क्या फरक पड़ता है। ए अच्छी तरह से सुन ले। इस जाइदाद में तुझे कुछ नहीं मिलने वाला। मतलब आप यह कहना चाहते हैं कि हमें आपकी जाइदाद से प्यार है। ऐसी बात नहीं है। मैं अपना फर्ज पूरा कर रहा हूँ। लेकिन अब यह से बचाना क्यों। अब किसी की जिंदीगी का क्या ठिकाना है। अब अगर ऐसा मेरे मन में आहीं गया है, तो उसे हो जाने दोना। शो, जाई जा। ठीक है, अगर यह जमीन जाइदाद का मालिक नहीं होता तो कोई अपनी बेटी इसे देता क्या। सवाल ही नहीं उठता है। इसलिए मैं जाइदाद का बंटवारा करना चाहता हूँ, फिर सारी मुश्किलें खत्म। मतलब हम लोग जाइदाद के लालच में शादी करवाना चाहते थे, प्रिष्टेदारी कोई माइनी नहीं रखती क्या। हम लड़के से शादी करवाना चाहते थे, चाइदाद से नहीं। क्यों तुम ऐसी बात कर रही हो, तुम्हारा प्यार मुझे पता नहीं है क्या। कैसे मजाक उड़ा रहा है। अब भी कैसी बात कर रहे हो। अरे, अभी भी तुम लोगों को अपने बाप के बारे में पता नहीं चला। तुम लोगों को तुम्हारी कीमत देकर तुम्हारा मुझ बंद करवाकर अपने बेटे की शादी कहीं और करवाना चाहते है। तुम लोगों को बाहर बैठा कर और समधी को अंदर बैठा कर यहां क्या चल रहा है वो दिखाना चा रहे हैं और वो अंदर बैठ कर हमारी बाते सुन रहे हैं मुझे लगा ही था यह कोई तरीका होता है क्या ऐसे भी कोई अपने दामाद को इज़त देता है क्या पहले दिन केले के पत्ते पर खाना दूसरे दिन थाली में खाना और तीसरे दिन हाथ में अचाथे दिन जमीन पर ए देवी मा कहवाद बोलने के लिए तुझे यही टाइम मिला क्या चल निकलते आजिए अपर जाएए ऐसा कुछ नहीं है क्यों बिना मतलब की बात कर रहा हूं मैं कर रहा हूं है जो आया है उसकी तो जरूद है नहीं और जो आने वाले तुम लोगों को उसकी जरूद पहले है अरे मैंने उन्हें नहीं बुलाया है, वो लोग खुदी मुझसे बात करने के लिए यहां आए हैं, रिष्टे की तो बात करने आए होंगे न, आज के बाद मैं यहां पर पैर नहीं रिखूंगा, अगर रखा तो पूछना की क्यों रखा, वो न, सारी बेहन एक साथ हो गई ह ठगड़ा-ठगड़ा करना शुरू कर दिया है, उसका परिवार वैसे इतना भी बुरा नहीं है, सुनिए, पहले आप अंदर आइए चलिए, तुझे मेरे साथ आ रहा है तुआ, नहीं तो फिर तुभी यही रहे, जब आप जा रहे हैं, तो मेरा यहां च्याका, अरे, सु किसी और के हाथ से अमंगल सूत भीड़ा दे रहा, इतना सब होने के बाद में यहां क्यों रूखूंगी, आज के बाद इस घर से मेरा कोई संबंद नहीं है, अब इस घर में किसी की मौत भी हो जाए, तब भी यहां नहीं हाओंगी, बहुत अच्छी बात है, जो मेरी बात के रिष्टे से आओगे, और यह मामा के रिष्टे से आएगा, वो क्रिया कल्म का सा बात मुझे आभी दे दो, मैं चली जाती हूँ, यह रिष्टा रखने से अचाहें कि मैं खुदी जलकर मार जाओ, अरे क्या बूर यह तू, गर के अंदर जाओ, और कफन लाकर इसके मू भी इस घर से चली जाओ, मा, मारू जाओ मा, मालके, मतलब हमारा भी अंजाम यह होबा क्या, आप जो कह रहे हैं बिल्कुल भी सही नहीं है, गलत है, हाँ सही का, ठीक कह रही हो, इजज़त देने की बात करके बेज़ज़त कर रही हो, खुश रहो, हमारे चार दामाद कोक से जन्मी हो, फिर तुम्हारी सोच अलग कैसे हो सकती है, तुम लोगों का ख्याल रखने के लिए एक लड़के को जन्म दिया था, आज जबकि वो तकलीफ में है, तो तुम सब स्वार्थी हो गई हो, हमने जिस फसल को अपना बच्चा समझा, वो लोग उसको काट कर च मैंने उसी दिन इस से कहा था, कि अगर हमारे परिवार में से कोई एक भी यहां नहीं आया, तो तेरी शादी नहीं होगी, तू किदर जा रही है, कार में जाके बैठ, पर अब तुम लोग आओ या ना आओ, ये शादी तो जरूर होगी, और ये फैसला मैंने सोच समझ कर ल आपके परिवार को तोड़ने की वज़या मैं नहीं बनना चाहता, अब मैं क्या करूं, मार दे हाथा थोड़ा, ये सब क्या बात कर रहे हैं आप, कफन वगर की बात करें, क्या बोला तुमने, हो को तुम, हमारे घर के मामने में बोलने वाले, सुनिए, थोड़ा इज़त स परिबात की जिना घर कंपर Jira कमें चींञा दया है, मुझ से बुरे को यह इन होगा, इज़त से बस रहे हैं क्या मारने आ मा मारने क्या रहा है क्या अरे ने क्या हो रहा है इसका जवाब तुमने हाथ उचाया इसका जवाब तुम्हें देना होगा महरबानी करके सब लोग यहां से चले जाए मैं कहा रहा हूं चले जाए दादी मेरी एक मदद कर सकती हो बोल मेरे बच्चे क्या करना है आज तक मैंने तुम लोगों से कुछ नहीं मांगा है नब्बे साल की हो गई हूं सब लोग मिलकर मंदिर में मेरे सिर पर एक लोटा पानी डाल दोगे तो मैं चैन से मर सकूंगी मेरी आत्मा को शान्ती मिल जाएगी जब बुलाएंगे तब जाएंगे जब जाने के लिए कहेंगे तब चले जाएंगे हमें मिली बस समझ के रखा है क्या अरे चला मामा आभी एक दिन की बारिश से तुम्हारा सारा रिष्टा शक्कर की तरह पानी में घुल गया इतना बड़ा परिवार होते हुए मैं अपन मैं जिन्दा हूँ तो मुझे मिलने नहीं आई जब मर जाओंगी तब मुझे माला पहनाने तो आएगी ना या फिर उस वक्ट भी नहीं आएगी तेरी उस भटभटी पर बैठ कर मेरी तो कमर ही तूट गई चलना भी मुश्किल हो गया है बेटा तेरी सब ही बेहने आने को तयार है दादी के प्रोग्राम में पुरा गाहाँ आएगा तो सब दीदिया नहीं आएगी क्या घर का काम है तो करना ही पड़ेगा नानी चलो ना कहा तुमारी मा कारिक्रम है मैं नहीं आ रही हूं हम सब के खुश्यों के लिए हमारी पर नानी ने मंदिर की कितनी सिडिया चोड़ी होंगी हमें मुस्कुरात हुए जाना चाहिए नहीं आ रही हूं कहा ना नानी नहीं आ रही हूं नहीं आ रही हूं नहीं वीर विटूज्ट करें वायो चुट में यह सब्सक्राइब करें? नहीं यह सब्सक्राइब करें है अब स्प्राइब करें बोल क्या हुआ जी तामर मलालन सेंडियार का इस गाव में बहुत बड़ा नाम है तुम्हारे घर में जो ये खाना देने वाले हैं उनके लिए मैं इलाम नहीं कर सकता कोई भी एरा-गेरा आजाता यहां पर थू सुनिया मेरी बात था सुनिया सुनिया तो नाम बड़ी चीज होती यह यह मीन बस ने यू-टर्ण को लिया यू-टर्ण ले गरके क्यों जा रहे हैं आए नमस्ते आए अधि आओ बेटी था अधि कि आई नमस्ते अधि यह यह बेटी यह वेलकम वेलकम आपका यह जा ए लिए इतने अधिक यह जा रही है आइए आइए नमस्ते एक इंसाने जो बिना बुलायाता है बहुत सब्सक्राइब बाई इस फंक्षन में घुसकर दंगा करके तुझे मारने कैं प्लाइन किया है जरा बच कि ठीक है ना बता दे रहा हूं अपने जीजा से सभब रहना सभका खोका पहुंचा दिया सभब रहना नमस्ते आता हूँ मेरा फर्स तब बताना बता दिया ठीक है न मस्ते नमस्ते क्या मामा बेकार इंशान है वो जिससे आप खड़े घर के बात कर रहे थे आदमी रखना सिर्फ उसी को आता है मैंने भी अपने खर में आदमी रखे है वो अपनी पार्टी के है चला जा देखते है जीती रहो बेटी हमेशा खुश रहो अरे आप आपका पैर छुना तो मेरा सोभागे है हमेशा खुश रहो तू जो कुछ कर रहा है वो हर किसी के बस की बात नहीं है बेटा तेरा दिल बहुत बड़ा है हमेशा खुश हो सदा सुहादन रहो बेटी हाँ आपसे बोलना हो इस फंक्शन में आकर आप लोगों ने इसकी शोबा बढ़ाई है कम से कम खाना वाना खा करके जाईएगा आप तो ऐसे जा रहें जैसे पराये में आये थे गाली दिना तो मुह पे दो ऐसे दिल में रखकर के मत घुमो भाई आग है तो बुजाना तो पड़ेगा ही ना खाना खाकरी जाओ अरे सुनो इस घर की लड़की से शायदी किये इस नाते यहां आया हूँ मैं मेरा मूँ मत खुलवाओ आपके अंदर अकड़ और घमन कुछ जादा ही दिख रहा है मुझे अपने आपको जंगल का शेर समझते हैं क्या मैं शेर हूँ बोल क्या कर सकता है बोलना गुस्सा है तो यहीं थोग दोना बेटा गुस्सा कच्रे की तरह होता है कौन मैं गुस्सा कर रहा हूँ मैं बस एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि मेरी बेटी से बढ़कर उसमें ऐसा क्या है क्यो ऐसा किया क्यों मेरा मुझ खुलवा रहे हो सुनिए आपको जरा भी अकल है क्या सबकी वज़े वो है और आप उससे बात कर रहे है वो तो ऐसे खड़ा है जैसे कुछ हुआ ही ना हो मासूम बन कर मुझे तो लगता है अपने ससुर को यहीं कहीं चिपा कर रखा होगा हमें यहां बेज़दी करवाने के लिए बुलाया था मा ए छोड़ मा दीदी मेरी बात तो सुनो मैं कल ही अपनी बेटी की शादी करवा दूँगी अपने आपको मामा बता कर मैं ही माला पहनाऊंगी इसे और अगर ऐसा नहीं किया तो मेरा नाम बदल देना भाई भाई कहकर इसको हमने सर पर उठा कर रखा था लेकिन इसने तो हमारे दिल को मटके की तरह तोड़ दिया है आज तक हम सब बेहनों के बीच में जित्ती भी खुशियां थी आज वो खुशियां रही ही नहीं सब लोग एक दूसरे को मूँ फेर कर चली जाती है अपना पन्नाम की कोई चीज रही ही नहीं दूसरे की खुशियों के लिए तुमने हमारी खुशियों की बली चड़ा दी उसमें ऐसा क्या है जो तू उसे पसंद करता है इसे पकड़ी हमा अब मैं कुछ बोल सकती हूँ देखो अभी तुम लोग मंदिर के अंदर खड़े हो अपने दिल पर हाथ रख कर सोचो क्या तुम्हारा भाई तुम लोगों के लिए अच्छा साबीत नहीं हुआ तेरा पती बेरोजगार था उसे मीनी बस खरीद कर किसने दी तेरे भाई नहीं दी थी ना करस से पैसे लिए थे आज तक उस बस के लिए करजा भर रहा है बिचार तेरा भाई और तू ऐसी बाते कर रही है और तेरे बच्चों को किसने पढ़ाए ये तो बता तीन लड़कियों की शादी करवानी है इसलिए बैंक में पैसे डिपॉजिट करके रखे और तुम लोग इस तरह की बाते करती हो उसके बारे में शर्म नहीं आती बैसाखी हो, पोंगल हो, दिपावली हो हर तुम लोगों के लिए क्या नहीं किया उसने और तुम लोगों की जनन दिन पर जो किया है उसके उलाहना मत करो इससे बहतर हो था कि नहीं करते ये बोल रही है तो इनको बोल ले दो ना मा मैं इनको कोई उलाहना नहीं दे रही बस इन्हें सब याद दिला रही हूँ, क्या मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी की बेटियों की शादी बड़े अच्छे घर में हो, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये लोग क्या चाहती है, किस तरह की बाते सोचती है, क्या एक मा के दिल में अपने बेटे के लिए कुछ इच् तुम लोग खुश रो, इसलिए हम लोगों ने क्या कुछ नहीं किया, सब के खायश पूरी करने की कुशिश की है, तुम लोग जानती हो कि जो जिम्मेदारिया तुम्हारे पतियों को रिभानी थी, वो सारे जिम्मेदारिया मेरे बेटे ने निभाई, ये सारे बोज उठ तुम पुछो अपने आप से कैसी बहनी हो तुम लोग उने क्या किया है अपने बाई के लिए जब तुम बीमार पड़ती थी तो मेरा बेटा ही तुम्हें होस्पता लेकर जाता था तुम्हेरे पती नहीं लेकर जाते थे कितनी सेवा कितना पीजी पठका सब कुछ भूल कितना अकेला कर दिया है मेरे बेटे को हलो लाइन पर हो क्या कहा मर गये इसके पावन मन को कोई समझ नहीं पाया भीरे खुल दी था है हम लोग तेरे पैर दोकर पानी पीए तब भी कम है माप कर दे हम सब को बहुत भला बुरा कहा न हमने तुछ से मेरे पते की कितनी बतत क यह तुने इस पार माफ नहीं करेगा कि अपनी बेहन को बढ़ा दिल है तेरा माफ कर दे है नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है साले साहब मुझे माफ कर दो अरे को बत नहीं यही गुस्सा है ना आपके मन में इसलिए एक दूसरे से इस तरह मुझ फेर कर जा रहे हैं चाओ त लेकिन महरवानी करके मुझसे बात किये बिना मत रहो तो मैं सहच नहीं कर सकता है आप लोग जो कुछ भी कर रहे हो ना वो भी एक तरे का प्यार ही है और मैं भी जो कर रहा है वो एक तरे का प्यार है अभी आप लोग मेरा गुना बता रहे हो कि मैंने आप लोगों के कहने परशादी नहीं की, लेकिन कोई मेरी मजबूरी समझ सकता है, मेरी परवरिश के बारे में बात करने लग गया है, आप कहरेए कि आपने मुझे हैसे पाला, उस बात के लिए मैं आपका कर्जदार हूँ, और ये भी ऐसा ही बात कर रही है, कहरे है तेरे बच्पन में मैंने तर मैं आ रहे हो, आपकी इचा की अनुसार अगर शादी करूँ, तो दो लोगों की सिंदगी बरबाद होगी, मैं किसी के मन को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता, दीदी के मन को ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए, रिष्टेदारी तूटनी नहीं चाहिए, इसलिए चालीस साल के म इसलिए मैंने बाहर जानी की कोशिश की, और वो मेरी सिंदगी में आये, और हम दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे, शायद भगवान की यही इचा है, इसलिए मैंने आप सबको बताया, और इस बात को लेकर आपने एक दूसरे से मूँ फेर लिया, ठीक है, अब ही बत रिष्टेदारी में शादी करके हर कोई खुशी रहता है बेटा, तुम भी कर लो मुझे नहीं चाहिए, मुझे ये बातें करना, हसना, मिल चुलकर रहना, मुझे किसी में अलग-अलग चीज से पसंद नहीं है, पर सर्फ तुम में पसंद है गुणा, तुम हमेशा ऐसे ही रहना यूशी बात है, इसके कोई पिता नहीं है, तो इसी से शादी करवा देते हैं, मुझे से शादी करने के लिए तुम तयार हो ना, गुणा, शादी कर लूँगा, तुम हुष तो रहोगे न, गुणा, कोशिश करूँगा, तुम किसी चीज की कमिनी होने दूगा, आपको र आपको डी हो कि अइसको नहीं तो सब्सक्री साथ जो सबकर गूमते हो। हुए.. ंपकूँण चिया रुपी और ऐछ नहीं है। कि यहार इजाइदाद एजिसने कि कुई पसनि करता है अगर किसी ने रोगता सुसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगी मेरी माँ अभी इसके गले में मंगल सुत्रे पहनाने को क्या रही है इन लोग उने मुझे बुलाया ऐसे लिए यहां आई हूँ मेरे पापा इस रिष्टे के लिए रासी नहीं होगा दरो मत बेटी मेरे मामा बहुत गुस्से में है हालात अपने आप परिस्थितियों को बदल देता है मैं तुम्हारे पापा से बात करूँगा निश्चन्द होकर जाओ हमने तुझे अपने परिवार का हिस्सा समझा था उस कोड़ यार सुने हमारे परिवार के गले पर तलवार रखी है मेरे सामने और कोई रास्ता नहीं है मेरे सारे रिष्टेदार नीचे बैट जाओ आस पास में कोई नया चरा बैठा है किया चुपकर वार करता है कायर मर्द का बच्चा है तो सामने आकर मेरे बेटे से मुकाबला कर सुन बेटा इसे इसके घर पर पहुचा दे ठीके पपा गोड़ा सिंगाम तेरा बाब मैं मर्द हूँ की नहीं ये पूछ रहा था इसलिए मैं यहां आया हो तू लड़की उठा सकता है क्या मैं भी उठा सकता हो तूने एक को उठाया मैंने दो लड़कियों को उठाया दो नहीं भाई तीन अरे बच्चों को भी नहीं छोड़ेगा क्या उसको यहाँ छोड़ के बाक्यों के लेकर जा चलो उत्रो अरे ओ लड़कियों हाई गुड़ा डर लग रहा है क्या डर हमें क्यों डर लगीगा जब तुम हमारे साथ हो छोड़े मामा अच्छी तरह से पिट्राय करना हम फाइट देखने आए अबे ओच चर्सी तुम दोनों भारा हो क्यों मैं जिसको मारता हूं ना उसका वसन कम से कम पचास किलो होना चाहिए तुम दोनों अंडर वेटो गेट आउट चलो आओ अच्छा वैसे इसमें कोई किसान है क्या वो लोग मेरी तरफ आ जाओ किसलिए किसान के पीट पे पहली इलाग पड़ चुकी है ना उसको मैं भी मारूं क्या किसान किसान को नहीं मार सकता हूं इसलिए बोल रहा हूं के किसान किसान के पास ही जाए रहा हूं और यां पर विपी शुगर हार्ट पिरिशन ऐसा कोई है क्या अगर है तो इस तरह आ scor c 00ha ना मारूंगा ना? मारो ले! करके हट्टी पस ले एक कर दो! कर कर का दो! कर को दो! कर क्या एक कर दो! दो एटव जूकल हो और है असे लाए करोछ और वान ब 새या है किक रख इश सब्सक्रोब अर है भान pourquoi? कि उन्स है रहा मधार था? दूनर और नना कम उे म carbon नहहर राइ मैंने जिनको आपने भाई की तरह पाला था उनको तुम लोग ने माड़ा ला हाई प्रेंस आज हमारे घर में शादी है हमारे गुणा से घमकी अरे आओ आओ बेटा आओ देख रहे हो आज हमारा पूरा परिवार यहां इकठा है तो कितना अच्छा लग रहा है इसे कहते हैं खुशाल और भरा पूरा परिवार चलो अच्छा है कम से कम सब लोग एक तो हो गए स्टॉप हमें भी चलना आता है यह जा यह शुरू हो गया देखा हलो वाट्स गोइंग आओ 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 पापा परी पेदा हुई है अपने घर में मालक्षमी आई है माने छाठ लड़कियों को जनम देने के बाद पांच में लड़की को जनम दिया अभी माइ क्या अग्ला बेटा होने वाला है प्रांविली प्लानिग करने के लिए बो दिया है यह क्या बोल रहा है बेटा इंडका पिदा नहीं होगा बच्चों में लडका लड़की क्या होता है पपा जनम देनेरें परवरिश जरूरी है इस परी के बाद और क्या चाहिए अभी लड़कियों की डिमंड जाता है बच्ची लगता है तुझे भी मही पालूगा पापा कैसे हैं इसे हैं इसे हैं झाल के बच्ची लगता है तुझे कैसे हैं